Hello friend, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि My team11 में आप अपना Referral cod use kaise kare सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो आप यहाँ देख सकते हैं My team11 application है वो ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आपको रजिस्टर और लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उस पे आप क्लिक करेंगे तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन में आपको मोबाइल नंबर ऐड करना है, जो भी आप मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं। और आप यहाँ देख सकते हैं जो कि सेकेंड नंबर ऑप्शन में Referral cod, Referral cod की जगह पे जो डिस्प्ले पे दिख रहे हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी Referral cod होगा, उस कोड को कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दीजिए। या डिस्प्ले पे आप यहाँ देख सकते हैं वो Referral cod यहाँ पे यूज कीजिए, जैसे कि हम Referral cod use किए हैं। Referral cod use करने के बाद आप बॉक्स पे क्लिक करेंगे, उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर, Referral cod और ये बॉक्स सब चीज़ सबमिट हो गया। उसके बाद ओटीपी पे हम क्लिक किए हैं तो आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन कोड, उस ओटीपी को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे वेट करूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि ओटीपी आ गया है और यहाँ पे हम ओटीपी ऐड करते हैं। ठीक है, आप कॉपी भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ छः अंक का ओटीपी ऐड कर रहा हूँ, आपको भी ऐड करना है। उसके बाद आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि My team11 में Referral cod use हो गया है। और आप यहाँ देख सकते हैं इस लोगो पे क्लिक करेंगे और इस पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको अपडेट करना है, email ID, bank account, PAN card और आधार कार्ड। तो आपको अपडेट पे क्लिक करना है। अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि फर्स्ट नंबर ऑप्शन में आपको ईमेल आईडी ऐड करना है और एडिट पे आपको क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ अपना ईमेल आईडी ऐड करना है, जो भी आप ईमेल आईडी ऐड करना चाहते हैं। उसके बाद अपडेट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है।